ओली अकबर ने चौने वाला एलाम किया है जिसके बाद वूस्सुर्खियों में बनी हुए है। अलिय अकबर ने लाइब वीडियो में सिडियस मेपन रावत के निधन पर खुशे मनाने वालों की निंदा की थी बदवार को अलिय अकबर ने बताया था कि उनका मुस्लिम धर्म से विश्वास उठीया है इसलिए अब वो और उनके पत्नी हिंदू बने के लिए तैयार है अलिय अकबर ने अपना नया नाम भी सेलेक्ट कर लिया है वे अब अलिय अकबर से राम सिम्हान होंगे उन्होंने बताया की रामा सिम्हान को शख्स था जो इसलिए मारा गया क्योंकि उपने कलशर के लिए खड़ा रहा अले अक्बर के मताविक रामा सिमाहन नाम उनके लिए सटीक बैठता है अले अक्बर ने लाइव वीडियो में बहादूर सिनाधिकारी की मौथ पर रियाक्शन देने वालों के लिए दा की थी अले अक्बर को इस बात से भी ठेस पहुंशे थी कि कोई भी धर्म ग्रूप कटरबंधियों के खलाफ नहीं खड़ा हुआ सामर दाइक परतिकरिया देखने के बाद अले अक्बर ने अपने पुराने फेस्बूक अकाउंट को सस्पेंट कर दिया था और एक नया अकाउंट का इस्तबाल कर धर्म परिवर्तन का ऐलान किया था उन्होंने ये भी कहा कि अपने बेटियों को धर्म बदलने के लिए मजबूर नहीं करेंगे और वो इससे उनकी पसंद पर छोड़ देंगे अले अकबर पहले भारतिय जनता पार्टी के राज़े कमिटी के मेंबर थी पार्टे पार्टी लेडर्शिप के साथ ऐसा हमती होने के बाद उन्होंने पार्टी पन से इस्तीफा दे दिया था